कि तिरूपति वाला जी और कासि विस्वनाथ मंदिर में हर साल आने वाले लोगों की संख्या को एक साथ जोड़ दिया जाए तो ये वर्टिकन सिटी और मक्का में आने वाले लोगों से भी ज्यादा है ये बात आप सब जानते होंगे कि हर 12 साल में कुम मैला कवायजित किया जाता है और इसमें इतने सारे लोग आते हैं कि इस वीड को स्पेस में भी देखा जा सकता है और ये एक अनोखा मौका होता है जिसमें एक ही जगा में दुनिया के सबसे ज़्यादा लोग एकठे होते है इंडोनेशिया और पाकिस्तान के बाद दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम अबादी भारत में है लेकिन पूरे दुनिया भर में जितने भी मुस्लिम देश हैं उन सबके मुकाबले भारत में सबसे ज़्यादा मस्जिदे पाई जाती है और भारत में कुल 3 लाग से ज़् अभी आप सब लोग हाय स्टडीज के लिए फॉरें जाते हैं लेकिन दुनिया की सबसे पहली विश्व विद्याले को टक्सिला में बनाया गया था और इसे लगभग 700 इसापुर में स्तापित किया गया था और उस वक्त देश विदेश से बच्चे यहां पर पढ़ने के लि सिल्वेज में 13 लाग से ज़्यादा एंप्लोई काम कर रहें और यह कई देशों के टोटल पॉपलिशन से भी ज्यादा है भारत दुनिया का सबसे बड़ा अंग्रेजी भासा बोलने वाला देश है यह बात साथ आप सब जानते होंगे लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि आ पहली रॉकेट केट को साइकल में लिया गया था और हमारी पहली सैटलेट को लाँच करने के लिए भी बेल गाडी से लिया गया था लेकिन आज इस रोर हमारी स्पेस प्रगराम की बात करें तो इसे दुनिया की टॉप फाइफ स्पेस एजनसी में गिना जाता है फैक्ट अंग्रेजी अभिनेता सर बेन किंग्सले का असली नाम कृष्णा पंडित भाजी है और उनके जो पूर्बस थे वो भारती है भारत का एक गाउं है जिसके कोई भी घर में दरवाजन नहीं होते हैं इस गाउं का नाम सनी सिंगनापुर है और ये महरास्टर में है ऐसा बता जाता है कि इस गाउं में कभी भी चोरी नहीं होती है और लोगों का ये विश्वास है कि जो भी यहां चोरी करेगा उसे सनी दे में था लेकिन अब इस बात को काफी सारे लोग जान चुके हैं एक और बात में पताना भूल गया कि जो सतरंज का खेल है इसको भी भारत में शुरू किया गया था आपके सर्ट में जो वटन्स लगे हुए हैं इनका अविस्कार भी सबसे पहले भारत में हुआ था सिर्व इतना ही नहीं बलकि स्केल, सैंपू, जीरो, पाई की वेलू, ट्रिकोण, मिती, बीजगणी, तिया फिर कलन का अविस्कार भी भारत में हुआ था इसकी अलावा मोति बिन सर्जेरी और प्लास्टिक सर्जेरी की खोज भी भारत में की गई थी। बनाई जाती है, फैक्ट नमबर 21, और ये बाद भी साथ आप सब जानते होंगे कि भारत अभी दुनिया का सबसे ज़्यादा दूद उत्पादन करने वाला देश है, फैक्ट नमबर 22, आप सभी को जानकर हरानी हो सकती है कि भारत में हर साल 32,719 सत्याएं की जाती है, और भारत पूरे दुनिया में पहले नमबर पे है, फैक्ट नमबर 23, कर्मन आसना नदी को भारत में एक सापित नदी माना जाता है, और ऐसा कहा जाता है कि अगर को इस नदी को छोएगा तो उसकी सभी जोजनाएं फेल हो जाएगी, फैक्ट नमबर 24, इतिहास के दो बड़े भारत में स्तापित किये गए थे, फैक्ट नमबर 25, हिमाचल प्रदेश में चायाल नाम की एक जगा है, जहां पर दुनिया की सबसे उंची क्रिकेट पिच मौजूद है, और इस सी लेवल से लगभग 2400 मिल्टर की उंचाय में मौजूद है, फैक्ट नमबर 26, महाली में ज इस मंदिर को 11 सताब्धी के दौरान बना गया था और इसको बनाने के लिए बस 5 साल लगे थे, फैक्ट नमबर 28, 17 सेच्चुरी के दौर में भारत दुनिया का सबसे अमीर देशों में से एक था, और आज भी भारत में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्ता और पूरे भारत में अगर कस्मीर से कन्याकोमारी तक देखा जाए तो 19 लाक माइल से भी जादा सड़के पाए जाएंगे पूरे दुनिया के मुकाबले भारत में साकाहरी लोगों की तादा सबसे जादा है और यहां तक की Pija Hut, McDonald's की तरफ से भारतियों के लिए स्पेसिली साकाहरी मेनू लागू किया गया था और इनमें से Pija Hut की तरफ से सबसे पहले साकाहरी रिस्टरेंट भारत में खोला गया और भारत ने पूरी दुनिया को जोग विद्या भी शिकाया था जो की लगभग 5000 साल से भी जादा पुराना है दोस्तों कि आपको पता है कि दुनिया की सबसे बड़े परिवारों में से एक भारत में मौझूद है जिसमें एक आदमी के 49 पत्निया है और उसके कुल 94 बच्चे है तो दोस्तों ये थी भारत से जुड़े वी कुछ रोच्चक, मज़दार और जानकारी से भरवे फैक्ट्स को लेके एक छोड़े से वीडियो आसा करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और सेर करना मत भूलेगा अगर आप हमारी चैनल को पहली बार देख रहे हैं